नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्तों और आप देख रहे हैं केती खजाना दोस्तों आज हम बात करेंगे तर्बूज और खर्बूजे में लगने वाले रोग और उनके निदान के बारे में अभी जो समय चल रहा है तर्बूज और खर्बूजे की फसल का समय है जिसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी बहुत सारा किसान भाईयों को तर्बूज के जो रोग लग रहे हैं और उनके निदान में काफी समझ्याएं भी आती है बहुत सारे किसान भाई समझ नहीं पाते हैं कि ये कौन सा रोग है और क्या इसका निदान हो सकता है तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखें अगर आपने भी तर्बूज या खर्बूजे की फसल लगा रखी है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आप अपने फसल में लगने वाले रोग को भाचान करके उसका निदान कर सकें दोस्तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाल सब्सक्राइब बटन दबाएए चैनल को सब्सक्राइब कीशे और बेल आइकोन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तो कहते हैं कि हवा में अधिक नमी होने पर फल देरी से पकता हैं और फल पकते समय मोसम शुष्क रहे और पच्छुआ पवन बहे तो फलों की मिठास काफी बढ़ जाती है मेदानी चैतरों में खरबुजे की बवाई 10 से 20 फरवरी के बीच हो जाती है और वही मई, जून, जुलाई तक इसके फल की तुड़ाई होती है और पहाडी शेतरों में अप्रेल से मई तक इसकी बवाई की जाती है दक्षिन एवर मध्य भारत में इसकी बवाई अक्टूबर, रवामबर तक की जाती है पके फलों की पहचान करना और खरबूजे या तरबूज को जब पूरी तरह से अच्छे से पक जाए तब ही उसकी तुड़ाई करनी चाहिए दोस्तों बात करते हैं हम खरबूजे और तरबूज में लगने वाले रोगों की तो सबसे पहला होता है चोणिल फफुन जो चोणि वाला फफुन या उसे आप देखते हैं कि जो तरबूज के ओपर धब्बे बन जाते हैं या पत्यों के ओपर धब्बे बन जाते हैं इस रोक के प्रथम लक्षन पत्तियों और तनों के सता पर सपेद या धुनले दूसर रंके धब्बे से की जाती है कुछ जिनों के लिए बाद ये धब्बा चूर्ण युक हो जाता है सपेद चूर्णित पतार्थ अंत में समूचे पोधे पर बढ़ जाता है इतना अक्रामक कारण होने की वज़र से इसकी जितनी भी पत्तियां होती है वो सारी पत्तियां गिर जाती है और इसके कारण फलो का आकार भी नहीं बढ़ पाता है वो छोटे ही रह जाते हैं तो इसका रोगदाम के से करें इसके रोगदाम के लिए रोगी पोदे को आपको खेट से इकटा करके निकाल देना है जला देना है और हमेशा ध्यान रखें कि बोने के लिए रोग रोधी किस्म का ही चैन करना है आपको इसकी रोगदाम के लिए पहले से आपको कैलेक्सिन 1 ml दवा एक लिटर पानी में घोल बनाकर साथ दिन के अंतराल में या फिर टोपाज एक एमेल दवा चार लिटर पानी में घोल बनाकर एक से दो छिड़काव दस दिन के अंतराल में करने होते हैं दूसरा रोग होता है दोस्तों मदुरुमिल आसिता यह रोक वर्षा रितु के उपरांद जब तापमान 25 डिग्री से उपर हो जाता है तब तेजी से फैलता है। उत्तरी भारत में इस रोक का प्रकोप अधिक है। इस रोक से पत्तियों पर कोणी धपे बनते हैं ये पत्तियों के उपर के भाग को पीला कर देते हैं। अधिक तादरता होने पर पत्तियों के निचली सत्व पर ये कवक की व्रद्धी हो जाती है। इस वज़े से पोधे का उत्पादन भी नहीं हो पाता है। पोधा बढ़ नहीं पाता है। और उसमें तर्बूज भी उतने नहीं लग पाते हैं। इसकी रोकदाम के से करना है अधिक से 2.5 ग्राम प्रती लेटर पानी में घोल का छड़काओ करना है। पूरी तरह से रोक रस लताओ को निकाल देना है, जला देना है। रोक रहित बीज उत्पादन के लिए केवल स्वस्त फल से ही बीज लेने हैं ताकि भविश्य में इसी समस्य से आपको नहीं हो। इसमें दोस्तों एक मोजेक का भी वाइरस का भी प्रभाव परता है काफी। इस रोक का फिलाओ रस द्रव्य रोकी बीच का प्रियोग एवं एफिट कीट के द्वारा होता है। इससे खरबुजे के पोधे की नई पत्तियों में छोटे हलके पीले धब्बो का विकास सामने तर श शिराओं से शुरू होता है। मतलब पत्तियों की जो शिराये रहती हैं वहां से ये शुरू होता है। जिससे की पत्तियां सुकरना शुरू हो जाती है। पोधे में विक्रत और छोटे रहने की समस्या आ जाती है। हलके पीले चित्तिदार लक्षन फलो पर भी उत्पन हो पाएगा और विशानों वहाग केट के नेंतरन के लिए डाइमेथायट 1 ml प्रतिलेटर पानी में घोल बना कर दस दिन के अंतराल में शिड़काओ करते रहें फल लगने के बाद रासायनिक दवा का प्रियोग आपको नहीं करना है दोस्तों जब फल लग जाते हैं उसके बाद आप रासायनिक दवाओ का प्रियोग बंद कर दें और चोता होता है नेक्रोसिस विशाण। यह रोग थ्रिप स्कीट द्वारा फिलता है और रोग ग्रस पोधे की उपरी भाग में पत्यों और डंटलों पर छोटे-छोटे धब्बे बन जाते हैं जो की उपर से सुखने लगते हैं इसके अलावा पत्यों पर काले तता फलो प करें जो रोग रोधी हो क्योंकि यह रोग थ्रिप से फेलती हैं जो कि पत्यों से निशली सता पर बेटे रहते हैं जब यह कीड़े शीशु अवस्तस में हलके पीले रंग के हो तब कॉन्फिडर नामक अंतरप्रवा ही दवा होती है जिसका आप 3 ml मात्रा 10 लिटर पानी मे खोल कर छिड़काओ करें दवा के चिड़काओ के 8 से 10 दिन के बाद ही आप फलो की तुड़ाई करें दोस्तों तो यह जो थे यह प्रमुक रोग थे हैं और प्रमुक कीड की बात करें दोस्तों तो इसमें लाल कीड की जो समस्या रहती है वो काफी रहती है यह कीड़े जो नुकसान पोचाते हैं जिससे की पुराने और बड़े पोदे पीले पड़ जाते हैं और उनकी बढ़वार रुख जाती है यह केड़ा नवंबर फरवरी की आउधी को छोड़कर पूरे साल सक्री रहता है तो इसकी रोगदाम आप जरूर करें सुबह के समय प्रोड अधिक सक्री नहीं होता है अधा प्रोड को हाँ से पकड़कर मार देना ज्यादा बहतर होता है सुबह उस्पढने के समय राख का आप बुर्काव करतें उसकी प्रोड पोदे पर नहीं वेड़ता है जिससे नुकसान कम होता है यदि इससे भी नियंत्रण नहीं हो तो मेलाथियोन चोन 5% या कारबारेल 5% के 25 kg चोन प्रती हेक्टेर की दर से राख में मिलाकर सुभर पोदे पर आप बुर्काव कर दें या फिर मेलाथियोन 50 EC, 5.5 ml प्रती लिटर या कारबारेल 50% गुलन सिल चोन 2 ग्रती लिटर पानी का गोल बनाकर 15 दिन के अंतराल में छड़काव करते रहे एक और इसमें मक्की फल मक्की जो होती है उसका भी प्रकौप काफी बना रहता है इस कीट का जो लारवा होता है वो फलों को हानी पहुचाता है फूल आने से पहले भुमी से सटे तने पर अंड़ा देने से सडन शुरू हो जाती है तिता पोधा सुख जाता है या किट फल के जिस भाग पर छेद करके अंड़ा देता है वहीं से वह खराब होना शुरू होता है तो इसके लिए आप रोगदाम करें कि अंड़े देने वाली मक्की की रोगदाम करने के लिए खेद में प्रकाश प्रंचय या फेरामोन ट्रेप लगाना ज़रूरी है मिला है और गर्मी के दिनों में हल से गहरी जुताई कर भूमी के अदर मक्की के सुप्त अवस्ताओं को भी नश्ट करें आप जिससे क्या होगा कि बविश में जब आप अगली बार खेती करेंगे तो आपको फल मक्की की समस्यां उसे नहीं जूजना पड़ेगा तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने आपको ये कुछ प्रमुक कीट और मक्की और रोगों के बारे में बताया और उसकी रोगधाम केसे करना है वो भी हमने बताया है तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें शेयर करें और अधिक से अधिक किसान भायों तक पहुंचाएं ताकि उन्हें भी जानकारी का लाव मिल पाए धनिवाद दोस्तों फिर में लेंगे और बहतर जानकारी के साथ जय जवान जय किसान जय है